हेलो दोस्तों, तो आज हम देखने जा रहे हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट एडिटोरियल जिसने महाराष्ट्र की राजनीति में उथल-पुथल मचा दी है। इससे पहले हम देखेंगे आज कि what are the important words so that, uh, हम आगे बढ़ पाएंगे अच्छे से। No, so the important words we shall see the first and then we shall go for the editorial of today's one. So there is the word intrigue. Intrigue ये वर्ड है और इंट्रिग का मतलब होता है प्लॉट, इंटरेस्ट, कंस्पायर, प्लानिंग और स्कीमिंग। मीन्स, आ, किसी के खिलाफ, आ, छल कपट करना या कोई प्लान बनाना, कोई स्कीम तैयार करना जिससे, आ, this is called a political intrigue as such. So there are the political intrigue. So जो कल हुआ है वो पॉलिटिकल इंट्रिग के तौर पर उसे माना जाता है। इट इज कॉल्ड अ कारस्थान रचना, नो, कपट करना, छल कपट करना। Another is the word splintered. So एक जो ग्रुप है एनसीपी का, महाराष्ट्र की गवर्नमेंट का जो एक, अ, महाराष्ट्र गव-, अ, में जो एक ग्रुप बना हुआ है, इस ये ग्रुप स्प्लिंटर हो गया है। मीन्स दैट इज स्लाइवर और चिप, एक बड़े से हिस्से में से एक छोटा सा हिस्सा बाहर निकल गया है, that is called the chip और you can say fragment, you know, a fragment. This is very simple to, और अ बिट और shred as such, a small और थिन शार्प जो होता है, जो ग्लास या वुड का होता है, वो बड़े हिस्से से बाहर निकल जाना। Anti defection, so that is called defection. हम इस सिर्फ डिफेक्शन को देखेंगे और डिफेक्शन का मतलब होता है डेजर्शन, छोड़ देना, अब्सकॉन्डिंग और फ्लाइट, उड़ जाना। No, so another is the word for that is patriarch. So who is the patriarch of Mahavikas Aghadi? That is a senior figure. जो एक सीनियर फिगर होता है, that is called the patriarch. Sharad Pawar के लिए ये वर्ड यूज किया गया है इस, अ, एडिटोरियल में। टैसिट, टैसिट मीन्स इम्प्लिसिट, जो बताया नहीं जाता है उसको समझ लेना पड़ता है। ऐसी कोई बात होती है जिसका अर्थ डायरेक्ट नहीं होता है, that is not implicit one, no, that is not implicit one but quite and explicit, understood means वो समझ लेना पड़ता है। और इम्प्लाइड मीनिंग जिसे कहते हैं, जो सीधे तरीके से नहीं आता है, जिसको घुमा फिरा कर समझना पड़ता है, और that is only the hinted, उसे सिर्फ बताया जाता है, और suggested meaning as such. So this is a part of our talk general, you know, बहुत बार हम वो बात नहीं कहते जो हमें कहनी होती है, अ, हम उसको घुमा कर कहते हैं, नो, इम्प्लिसिट मीनिंग के तौर पर उसे देखा जाता है। Another is the thing, a word that is somersault.
Somersault is what? It's a kind of a roll over, कलाबाजी दिखाना, नो, दैट इज कॉल्ड कलाबाजी दिखाना, जो खास करके एक्रोबेट्स में होती है, जिमनेस्ट में होती है। जिमनेस्ट जो अपनी कलाबाजी दिखाते हैं, 360 में अपनी बॉडी को रोल ओवर करते हैं, इधर ऑन द ग्राउंड और इन द एयर, ग्राउंड में या एयर में जो कलाबाजियाँ दिखाई जाती है, जो, अ, 360 डिग्री में रोल ओवर किया जाता है खुद को इन द हॉरिजॉन्टल, अ, एक्सिस में, that is called, uh, that rolling motion is called the somersault. तो ये समरसॉल्ट किसने किया है, ये कलाबाजी किसने दिखाई है, और परसों, कल परसों महाराष्ट्र की, अ, राजनीति में क्या हुआ है, इसको हम देखने जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, डिनेस्टिक, डिनेस्ट, ये वर्ड डिनेस्ट से आया है। डिनेस्ट का मतलब एक्चुअली होता है राजपाट जो हेरिडिटरी आता है, नो एंसेस्टर्स से आता है, तो that is the blood line जिसे कहा जाता है, और लिनीज होता है, एंसेस्ट्री होता है या डिसेंट होता है। डिसेंट मीन्स जो राजपाट के तौर पर पुर-, पुराने ज़माने में हुआ करता था। और आज हम देखते हैं कि आज भी, आज की भी जो राजनीति है वो एक तरीके का डिनेस्ट, डिनेस्टिक, आ, रूल है। डिनेस्टिक रूल क्यों है? क्योंकि, आ, we know, uh, that it's a kind of a nepotism. Nepotism के तौर पर इसे, आ, देखा जा सकता है। बैंड वैगन, तो एक kind of a campaign. Band wagon क्या होता है? A kind of a campaign और ड्राइव और क्रूसेड जो बीजेपी ने किया है, a very fashionable activity, you know, जो सब लोग कर रहे हैं तो चलो हम भी करते हैं, you know, because nowadays it is going on in the political, uh, world, not only in Maharashtra but across India, कि ये बैंड वैगन जो बीजेपी बार-बार हर स्टेट में करा रही है और बातें आगे बढ़ रही हैं। लेटर इन स्वन इन, ये तो आसान है, जैसे प्रॉमिस करना, शपथ लेना, नो, स्वेयर का वो पास्ट पार्टिसिपल है। And then the proponent, so who is the proponent of, uh, NCP? Mister Pawar senior, Sharad Pawar ji इसके एडवोकेट है, सपोर्टर है, एक्सपोनेंट है, प्रमोटर है। ये सारी बातें हम इसके लिए ले सकते हैं। Now we can go for our very, uh, interesting editorial today. No, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एडिटोरियल है जिसमें बहुत सी बातें हमें देखने मिलेगी। यहाँ पर मैं आपको एक फ़ोटो दिखाना चाहूँगा। इस फोटो में, uh, एग्जैक्टली बिसाइड गवर्नर कोई बैठा हुआ है, आप इस फोटो को देख लेना ज़रूर गूगल लेंसेज के ज़रिए। चंद्रकांत शिंदे का आ, फोटो है, द चीफ मिनिस्टर, और उनकी फ़ोटो एक बार ज़रूर देख लेना। मीन्स एक क्रॉप की गई हुई फ़ोटो है। So only this three bodies have come. और पीछे जो लोग बैठे हैं इनकी भी फ़ोटो ज़रूर देख लेना, so that you can understand the kind of things. No तो आप देख सकते हो दो दिन पहले ये वही शख्स है जो अजीत पवार और एनसीपी के बारे में बहुत बुरी तरीके से हो हल्ला मचा रहा था कि हम बैचलर रहना पसंद करेंगे लेकिन फिर से इनसे शादी नहीं मनाएंगे, ऐसा इनका कहना था। And only in the last week we had seen that our honourable prime minister ने एक कमेंट uh, की हुई थी। दैट कमेंट वाज कि सत्तर हजार करोड़ रुपए का जो सिंचन घोटाला हुआ है, जिसके ये मीन्स बॉस थे, तो उस घोटाले को अब बाहर निकालेंगे। And he was saying that Ajit Pawar will be pissing the chakki, pissing the chakki, pissing the chakki and all the other things we had seen. ये सारी बातें होती है, लेकिन पॉलिटिक्स में nobody is a permanent friend और अ परमानेंट फो। परमानेंट एनिमी भी कोई नहीं होता है और परमानेंट फो भी कोई नहीं होता है। हमें इन बातों को means I actually mean it no, हमें इन बातों को डायरेक्टली इन्हें रिस्पॉन्सिबल नहीं मानना चाहिए। एडिटोरियल के लिए जाने से पहले मैं अपनी इस बात को क्लियर करना चाहूँगा, अपनी राय देना चाहूँगा, आपको बताऊंगा कि आप भी कुछ इस तरीके से आप सोचना शुरू करें। हम इन लोगों को क्यों दोष दें? बस क्या हम दोषी नहीं हैं? हमारा गुप्त मतदान होता है, you know that we never disclose our voting, whom I have cast, cast my voting. लेकिन आजकल तो हम बंधे हुए हैं, जैसे these people are bound to the power, in the same way we are bound to some political parties directly. We are not the voters, we are the activist of the political party. ये जो शिफ्ट है ये डेमोक्रेसी के लिए बहुत ही खराब वाला शिफ्ट है कि हम वोटर न रहते हुए पॉलिटिकल पार्टी के एक्टिविस्ट हो गए, हम कार्यकर्ता हो गए हैं। ये कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन कार्यकर्ता बहुत ही सजग, बहुत ही जागृत रहना चाहिए, जो हम भूल गए हैं, जिसकी वजह से नो आज जो ये गठबंधन हमें देखने मिल रहा है, ये गठबंधन हम देख सकते हैं। और जो इनके कार्यकर्ता है ये भी खुश है और इनके कार्यकर्ता भी खुश है, लेकिन देश का, महाराष्ट्र का जो वोटर है वो परेशान हो गया है। उसकी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूं, किस तरीके की मैंने रिस्पॉन्स करना चाहिए, रिएक्शन देनी चाहिए। द टोटली कंफ्यूज। कोई कोई वोटर्स तो ये कह रहे हैं भाई कि मीन्स हमारा मतदान जो कार्ड है वो हमने अभी बेचने के लिए रखा हुआ है। वसंत मोरे जो आ, मनसे के जो नेता हैं, उन्होंने तो कल मीन्स परेशान होकर एक पोस्ट डाल दी और इस पोस्ट में उन्होंने बखूबी ये लिखा कि यहाँ रहने से अच्छा है कि मैं जंगल में जाकर खेती-बाड़ी करने लग जाऊँ। फिर संभाजी राजे जो है हमारे आ, कोल्हापुर के, तो उन्होंने उन्हें मना कर दिया कि हाँ ये बहुत ही फ्रस्ट्रेट करने वाली बातें हैं, लेकिन इनसे अगर हम कुछ सीखते हैं तो वो बेहतर रहेगा इंस्टेड कि हम छोड़कर कहीं और चले जाएं। तो बहुत सारी बातें हैं। आज हम देखेंगे कि what exactly is there in this editorial. इस एडिटोरियल में क्या दिया गया है। The name of the editorial itself is a great name, that is smoke and mirrors, you know, smoke and mirrors. तो अगर आप देख सकते हो, मैं बार-बार आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप टाइटल की तरफ ठीक से ध्यान दे दें तो बहुत सी बातें आपकी क्लियर हो सकती है। So what is the relationship between the smoke and the mirror, आपको ये पता होना चाहिए कि how this title is formed, किस तरीके से टाइटल बना हुआ है कि स्मोक एंड मिरर में परसेप्शन जो होता है, जो दिखना होता है, वो प्रॉपर नहीं रहता है। तो आज की राजनीति की जो बात है वो स्मोक एंड मिरर्स इस गेम के जैसी है। Let us see what is there in. Ajit Pawar as minister can raise tension with Shinde group for the BJP. Shinde group, ये इसका सब टाइटल है नो, कि बीजेपी का जो शिंदे ग्रुप है, इस शिंदे ग्रुप का टेंशन अजित पवार बढ़ाएंगे, because Ajit Pawar is given the second deputy chief minister now. So Ajit Pawar as chief minister can raise tensions with Shinde group for the BJP. No, यहाँ पर बहुत सारी बातें हैं। पहली बात तो यह है, कैन रेज द टेंशन का मतलब होता है will surely raise the tension, no, not can raise, can raise, there is no possibility. Means BJP has very deliberately brought Ajit Pawar in order to raise tension with Shinde group. किसके लिए? For themselves, BJP. No, ये देखना बहुत जरूरी है कि जैसे जैसे आप एक के बाद दूसरी बात देखते हो तो ये जो एडिटोरियल से आपकी पकड़ में आने लग जाते हैं। So what is that? Ajit Pawar as chief minister can raise tension, as minister, sorry, as minister can raise tensions with Shinde group for the BJP. अब इसमें एक बहुत ही खराब कॉन्ट्राडिक्शन है, इसे पोएटिक जस्टिस भी कहा जाता है लिटरेचर में। इस पोएटिक जस्टिस में हम इस बात को देखते हैं कि ये वही शिंदे ग्रुप है भैया, हाँ ये वही शिंदे ग्रुप है। इस शिंदे ग्रुप ने अजित पवार जो कि फिनेंस मिनिस्टर थे महाविकास आघाड़ी के, तो because Ajit Pawar is not giving us way to work, is not providing us the funds, so we don't want to sit with this NCP. इसलिए हम एनसीपी को छोड़कर जा रहे हैं। खास करके एनसीपी को छोड़ने की वजह बहुत बार अजित पवार का जो अग्रेसिवनेस था, इन अग्रेसिवनेस को लेकर एनसीपी के, शिंदे के जो ग्रुप के जो लोग थे वो खफा थे, परेशान थे। और पोएटिक जस्टिस देखिए, अब उन्हीं की सरकार में Ajit Pawar is the deputy chief minister है और उनके साथ वो काम करेंगे, खुशी खुशी काम करेंगे। और जनता को अब क्या जवाब दिया जाएगा, that is very interesting. No, so that is called a poetic justice. इसे पोएटिक जस्टिस के नाम से जाना जाता है। नो, ये शिंदे के शिंदे के ग्रुप के साथ हुआ पोएटिक जस्टिस है। लेकिन पॉलिटिक्स में इस बात को समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि क्यों ऐसा हो रहा है। You know, ये दो बातें हैं। कल ही मैं अपने एक दोस्त के लेक्चर को सुन रहा था, तो वो इन्हीं बातों का जिक्र करते हुए कह रहे थे कि आ, सत्ता या सिद्धांत। तो जब डेमोक्रेसी में सत्ता के लिए कोई भी बात होने लग जाती है और सिद्धांतों का बलि दे दिया जाता है तो डेमोक्रेसी टिक नहीं पाती है, या डेमोक्रेसी के जो भी ऑब्जेक्टिव्स हैं उन ऑब्जेक्टिव्स से सभी लोग बहुत दूर चले जाते हैं। ये बहुत दूर जाना हमें यहाँ पर देखने मिलता है। कैसे देखने मिल रहा है दैट सिद्धांतों पर राजनीति नहीं हो रही है, एक अपॉर्चुनिस्ट राजनीति के तौर पर हम आ, ये सारी बातें देख रहे हैं। Let us सी क्या है in a dramatic finale to political intrigue. ये ड्रामेटिक फिनाले था और in this political intrigue we see That had gone for months, Nationalist Congress Party leader Ajit Pawar has splintered away from his uncle and NCP patriarch Sharad Pawar to finally join hands with the Bharatiya Janata Party in Maharashtra. No, ये बात आपको ठीक से देखनी पड़ेगी that Ajit Pawar, you know, the senior leader of NCP has splintered, बाहर निकल गए हैं, उनकी चिप बाहर निकल गई है, has splintered away from his uncle. यहाँ पर कोई किसी का सगा नहीं होता है, राजकारण में कोई किसी का सगा नहीं होता है। और poetic justice not only for the Shinde group, poetic justice बना है मिस्टर शरद पवार के लिए भी। हम इसलिए ये कह रहे हैं कि because in the year 1978 Sharad Pawar ने भी यही काम किया था, इसी तरीके से काम किया था। तो शरद पवार की बातें जैसे कोई नहीं समझ पाता है, उन्हें महाराष्ट्र और देश के राजनीति में चाणक्य के नाम से पुकारा जाता है, माना जाता है कि वो बहुत ही शातिर पॉलिटिशियन है और यही बात अब उनके भतीजे ने कर दी है। सो दिस चाचा ने जो किया है वही बात भतीजे ने किसी तरीके से कर दी है। बहुत ज़्यादा रेस्टलेस थे अजित पवार, कुछ इस तरीके से कि आ, हर पब्लिक मीटिंग्स में, पब्लिक प्लेस पर उनका ये जो रेस्टलेसनेस है, जो बेचैनी है, बार बार झलक जा रही थी। So that is what happened कि अब अजित पवार चले गए हैं बीजेपी के साथ, splintered away from BJP as such, Bharatiya Janata Party. Junior Pawar was sworn in as the second deputy chief minister in the Council of Minister led by Eknath Shinde, but it is hardly the final act in the ongoing drama in the state politics. State politics में फिर एक बार अजित पवार ने डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के तौर पर इन साढ़े तीन सालों में तीन बार शपथ ली है। शायद आपको याद होगा, you must have remember those things कि अर्ली इन द मॉर्निंग, बहुत सुबह उन्होंने एक बार चुपके से जाके देवेंद्र फडणवीस के साथ शपथ ले ली थी। फिर कुछ घंटों तक ही वो बात चली। उसके फौरन बाद वो जब वापस लौट कर आए और महाविकास आघाड़ी का जो गठबंधन बना, इस गठबंधन में उन्होंने फिर से डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के तौर पर ही शपथ ली और फिर महाविकास आघाड़ी का पतन होने के बाद शिंदे और फडणवीस की सरकार बन, बनने के बाद एक साल में फिर से वो लौट कर आया है सत्ता में और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के तौर पर उन्होंने अपना पदभार संभाल लिया है। तीसरी बार ये बात हो रही है, तो आप समझ सकते हो what kind of person he is, that he wants power. ऐसा कहा जा रहा है कि जनता के विकास के कामों के लिए काम करने के लिए उन्हें पावर में रहना ज़रूरी लगता है। अब ये तो interpretaion हो गया, जस्टिफिकेशन हो गया, भैया ऐसे कुछ नहीं होता है। You know सिद्धांत ये मूल रूप से बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। जो सिद्धांतों से हट जाता है वो किसी भी बात से हट जाता है नो। और सिद्धांतों से भी बड़ी बात होती है अपने शब्द देना। हम जो बोलते हैं इस बोलने को कुछ मूल्य होता है, कुछ वैल्यू होती है। ये वैल्यू आजकल हमें बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है। ये हमारे बड़े हैं, ये सीनियर्स हैं, you know इन्होंने हमें सिखाना चाहिए कि कैसे आ, हम जिए। और ये बखूबी हमें सिखा रहे हैं कि भाई एडजस्टमेंट्स है, कॉम्प्रोमाइजेस है, अपॉर्चुनिटीज़ है, ये ले लो, अपना काम निकाल लो और फिर निकल जाओ। यहाँ मैंने पहले ही कहा, यहाँ पर कोई किसी का सगा नहीं है, कोई किसी का दोस्त नहीं है, कोई किसी का दुश्मन नहीं है। मीन्स पूरी तरीके से बातें अब अजीब तरीके से आ, हमारे सामने आ रही है। हमें शौक पर शौक लगेगा, लेकिन फिर इसमें एक बहुत ही अच्छी बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ। There is one poem by W H Auden ने एक बहुत अच्छी कविता लिखी है, द फॉल ऑफ इकारस नाम की। Icarus was the son of God, means Icarus ये uh, भगवान का एक भगवान थे, उनका पुत्र था और उन, उनको बंदी बना लिया गया था बाय सम जार एंड वो पुराने ज़माने की ग्रीक मिथोलॉजी है। और बंदी बनाने के बाद वो जब वहाँ से छुटकारा पाने की कोशिश में लगे, ये बहुत ही खूबसूरत बात है जो आपको पता होनी चाहिए। जब वहाँ से निकलने की बात हुई तो आ, उन्होंने मोम के पंख बना दिए पप्पा ने, डैडी ने, और बच्चे को भी बना दिया और कहा कि हम यहाँ से अभी उड़ जाने वाले हैं। लेकिन उड़ने से पहले मैं आपको ये बात बता दूँ कि आपको बिल्कुल भी बहुत दूर तक, बहुत आकाश में बहुत ऊंचाई तक आपको नहीं उड़ना है, खास करके सूरज से आपको बचना है, क्योंकि आप अगर सूरज के बहुत पास चले जाओगे तो आपके जो पंख है, जो मोम के है, वो आ, मेल्ट हो जाएंगे और आप फिर गिर जाओगे। तो इतनी बड़ी घटना हो जाती है, बच्चा तो फिर बच्चा है, वो सुनता नहीं है, बहुत करीब चला जाता है सूरज के, उसके जो पंख होते हैं वो मेल्ट हो जाते हैं और गिर जाता है, एक तालाब में गिर जाता है, एक नदी में गिर जाता है। और नदी के बाजू में ही एक खेती करने वाला है, मीन्स हमारे जो फार्मर है, एक फार्मर है, वो खेती कर रहा है। इतनी बड़ी घटना हो गई है, भगवान का लड़का गिर गया है, नहीं फिर भी वो अपनी खेती करने से मीन्स चल रहा है, उसका काम चल रहा है। तो वहाँ पर डब्ल्यू एच ऑडेन जो बहुत महान पोएट हैं, वो कहते हैं कि डिनेस्टीज आती है और जाती हैं, राजपाट आते हैं, राजपाट चले जाते हैं, लेकिन आम इंसान की ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा असर होना बंद हो जाता है। हमारी ज़िंदगी बस ऐसे ही चलते चली जाती है। इतनी बड़ी घटनाएं होने के बाद दो दिन में हम अपने आप ही समझ गए कि अब कोई बात नहीं, अब ये भाई साहब भी हमारे डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं, इनको लेकर अभी हमको चलना पड़ेगा ताकि ये भी हमें लेकर चले। एक कुल मिलाकर हमारी जो मेंटल करप्शन हो चुकी है, आप बिल्कुल इस बात को माने ना माने, लेकिन मैं तो मानता हूँ कि it's a kind of a mental correction, not only on the part of this political leaders but on the part of the activist, political activists, on the part of the social activist even, and on the part of the voters as well. कि कुल मिलाकर हमारा माइंडसेट हमें चेक करना पड़ेगा। हम क्यों कहें कि सिर्फ एकनाथ शिंदे या अजित पवार ने ही गलत किया, या फिर फडणवीस ही गलत कर रहे हैं, या फिर शरद पवार ही गलत कर रहे हैं, कि उद्धव ठाकरे गलत कर रहे हैं। यहाँ पर हर कोई पॉलिटिकली रॉन्ग जा रहा है, जिसमें से हम जैसे कुछ लोग बच जाने चाहिए, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं, because we are learning certain things no that are quite advance one, that are quite elite one, that are quite what say ethical one. अगर हम भी नहीं सीखेंगे तो फिर समझ लो भैया कि बोरिया बिस्तर उठा के जंगल में जाने की तैयारी रखनी पड़ेगी। So what is that? Junior Pawar was sworn in as the second deputy minister in the council of minister led by Eknath Shinde, but it is hardly the final act in the ongoing drama in the state politics. Mr. Shinde had enacted a similar script to split from the Shiv Sena led by Uddhav Thackeray and replaced him as the chief minister last year. A disqualification of petition against him under the anti-defection law is to be decided by the Maharashtra speaker, that is Rahul Narvekar, anytime. And in the event of a vacancy uh, in the top post, Pawar Jr. might make it. और बस अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, आपको इसको समझना पड़ेगा, इसको अच्छी तरीके से आपको इंटरप्रेट करना पड़ेगा कि अभी भी शिंदे ग्रुप के ऊपर जो तलवार लटकी हुई है, you know, ये पूरी तरीके से गई नहीं है भाई। महाराष्ट्र के जो स्पीकर है, महाराष्ट्र विधानसभा के जो स्पीकर है राहुल नार्वेकर, I think इनका डिसीजन आना अभी बाकी है। जो 16 लोगों को डिस्क्वालीफाई करने की पिटीशन रखी थी, वहां पर दिया गया है कि what about this 16 people जिन्होंने ओथ ली थी, ये 16 लोगों का अगर डिस्क्वालिफिकेशन हो जाता है तो Ajit Pawar will get a chance to become a chief minister. ये जो टॉप वैकेंसी है, इस टॉप वैकेंसी का भरने का काम फिर करेंगे हमारे अजित पवार। तो ये भी एक you know it's a kind of a game played by BJP to confirm things in their favour. अपने फेवर में हर बात को कंफर्म करने के लिए उन्होंने ये आ, चाल चली है। मैं आखिर में आपको एक बहुत ही खास बात बताने वाला हूँ जो मेरी अपनी व्यक्तिगत राय है। नो। और फिर अजित पवार ने भी क्या किया है, the meltdown in the NCP leave several leaders in the middle territory between the uncle and the nephew. और जो एनसीपी के जो लीडर है, जो मिडल मिडल टेरिटरी है, वो अब बेचारे परेशान हो गए कि whether they should go with the uncle और with the nephew. The patriarch has vowed to take the defectors to task and rebuild the NCP with the popular support, but at 82 that is going to be a test of his capacity. ये बहुत अहम चीज़ है। Sharad Pawar is known for his confidence in himself. Sharad Pawar is known for his strong affirmation regarding making things, no, चीज़ों को बनाने में। तो जब उनसे कल परसों पूछा गया कि आपको कौन सा चेहरा सबसे आश्वासक लगता है, किस पर आप भरोसा करेंगे एनसीपी में, अब कौन सा चेहरा अब आप जनता के सामने लेकर जाएंगे, तो उन्होंने कहा कि शरद पवार। मीन्स ये बहुत ही खास स्टेटमेंट था कि आप अगर कोई आश्वासक चेहरा है, कोई अगर कोई फिगर है जिसको हम जनता के सामने लेकर जाएंगे, तो वो फिगर है शरद पवार जी, लेकिन at the age of 82 means बयासी साल की उम्र में ये उनकी कैपेसिटी की टेस्ट हो जाएगी। It will become very hard for him. लेकिन आ, फिर एक पत्रकार ने जब शरद पवार जी से पूछ लिया था कि अब इस उम्र में आपको क्या लगता है, तो उन्होंने बहुत ही प्यारा जवाब दिया था कि भाई तुम मुझसे चाहे जो पूछ लो, लेकिन इस उम्र में, मीन्स मराठी में उन्होंने ऐसा कहा कि या वयात, या वयात means what, so age is only the number for him. Age उनके लिए सिर्फ एक नंबर है। वो बिल्कुल भी इस बात को नज़रअंदाज कर देते हैं कि I am at the age of 82। वो स्प्लिंटर ग्रुप ने फिर वही खेल खेला है जो शिंदे ग्रुप ने खेला था। The same game is repeated. The splinter group has claimed, इन्होंने क्लेम कर दिया है that it has the blessing of everyone in the party, implying a tacit understanding with the party founder. ये बहुत अजीब चीज है, इसको समझना पड़ेगा। अब ये जो आ, बाहर निकला हुआ ग्रुप है अजित पवार जी के साथ, वो ग्रुप ये कह रहा है, वो क्लेम कर दिया है कि एनसीपी इज आवर्स, एनसीपी हमारी है, एनसीपी के चिन्ह पर ही हम लड़ेंगे, उसकी निशानी पर ही हम लड़ेंगे और हमें एनसीपी में सभी का आशीर्वाद है। वो इम्प्लाई कर रहे हैं, नो डायरेक्टली नहीं बता रहे हैं, वो हर छोटे बड़े का हमें आशीर्वाद है। यहाँ पर थोड़ा डाउट हमें होना चाहिए कि कहीं आ, ये सारा खेल रचा रचाया खेल शरद पवार जी का तो नहीं है, क्योंकि आखिरी में तो हम जाएंगे, हम पहले ही बोल चुके हैं कि पॉलिटिक्स में कोई फ्रेंड नहीं होता है, कोई फो नहीं होता है। शरद पवार जी के लास्ट मंथ के अगर आप स्टेटमेंट्स देखेंगे तो दो statements are mostly in favour of Narendra Modi. No, तो एक बात समझ में आती कि कहीं ये खेल उन्होंने ही शुरू तो नहीं किया, कहीं बातें आखिरी में आकर हम तक ऐसे नहीं पहुंच जाएगी, हम शॉक लग जाएगा कि भाई means Sharad Pawar had already had the blessing to Ajit Pawar. ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है। अपने आप को चाणक्य साबित करने के लिए शरद पवार जी ऐसा कर सकते हैं। आप कोई भी पॉसिबिलिटी को आप और मैं नकार नहीं सकते। This is a smoke and mirrors game in which reality and perception are not easy to separate. इसी को स्मोक एंड मिरर गेम कहा जाता है। So this is what we should, this is a smoke and mirror game in which reality and perception, reality and perception को अलग करना बहुत मुश्किल हो जाता है। So that is the smoke and mirror game. अब हम ये नहीं कह सकते कि no Sharad Pawar is not involve in this. It may be Sharad Pawar may be involve in it, और हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि वो इन्वॉल्व नहीं रहेंगे, वो सिद्धांतों पर चलेंगे। लेकिन शरद पवार खुद ही कह रहे हैं कि मुझे ये बातें बहुत नई नहीं है, these are not the new things for me as such.
With the embraces of NCP defectors, the BJP has done yet another somersault in the state. BJP ने एक अलग तरह का समरसॉल्ट यहाँ पर फिर से लेकर आए हैं, एक अलग तरह की कलाबाजी का नमूना पेश किया है हमारे सामने by taking this, uh, Ajit Pawar NCP's group with them, and its leader to have, have been accused by the BJP of promoting dynastic rule and corruption. Bar bar dynastic rule और करप्शन पर जिन पर तंज कसा जा रहा था, जिनको गालियां दी जा रही थी, वही डिनेस्टिक रूल और करप्शन में फंसे हुए जो लोग थे, बहुत, आ, अजीब नाम है, जैसे छगन भुजबल जी का नाम है, हसन मुशरिफ का नाम है, रामराजे निम्बालकर है, फिर, आ, आते हैं बहुत सारे मिस एक होड़ लगी है जिनके खिलाफ, आ, बड़े चार्जेस, आ, लग रहे थे, जिनके खिलाफ ईडी को चार्ज किया गया था, ईडी को उनके वहाँ बहुत बार भेज दिया गया था। वही सारे लीडर्स जो अभी नौ लोगों ने जो शपथ ग्रहण की है, वही सारे लीडर्स अजित पवार के साथ दिख रहे हैं। ये एक अजीब त-, several of those who have joined the BJP bandwagon are facing various investigation. जो हम बात कर रहे थे कि वो ये जो शपथ ग्रहण करने वाले और जो भी गए हैं, several of those have been joined the BJP bandwagon. BJP का जो बैंड वैगन है, जो कैंपेन है, इसमें ज्वाइन होने वाले वो लोग हैं जिनका इन्वेस्टिगेशंस एक तो चल रहा है या वो जेल जाकर आए हैं। The BJP stung by the crossover of its long standing ally the Shiv Sena after 2019. 2019 में शिवसेना उद्धव ठाकरे जी ने उन्हें जो, अ, मीन्स वो ऐसा कहते हैं कि धोखा दिया था, उससे वो बाहर निकल नहीं पाए और फिर एक के बाद दूसरी बातें वो करते चले जा रहे हैं। तो न देवेंद्र फडणवीस जी एक बहुत ही मीन्स, अ, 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 एक डायलॉग बार बार बोल रहे हैं कि मैं किसी के फंदे में पड़ता नहीं हूँ, लेकिन अगर कोई मेरे फंदे में पड़ता है तो मैं छोड़ता नहीं हूँ। बड़ा ही फिल्मी और बहुत ही बॉलीवुड का हैंगओवर आजकल, अ, अ, घुसा पड़ा है इन पॉलिटिशियंस के सर पर, सर में। और फिर वो डायलॉग्स पर डायलॉग्स दिए जा रहे हैं कि देवेंद्र फडणवीस किसी के, अ, झमेले में पड़ता नहीं, लेकिन कोई अगर उसके झमेले में पड़ता है तो उसे छोड़ता नहीं है। ये धर्मेंद्र वाला डायलॉग उन्होंने, अ, चिपका दिया है हाल ही में। और assembly election found partner Ajit Pawar and he was the deputy chief minister, the BJP Devendra Fadnavis. Pawar junior was deputy chief minister again in the Congress Shiv Sena NCP government that followed. By assu-, uh, by assuming the office of deputy chief minister as part of the third of a third political configuration within the same assembly, he has demonstrated the limitless of possibilities of opportunities. कि तीसरी बार उसी असेंबली में एक पाँच साल के ड्यूरेशन में एक शख्स तीन बार डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बनता है। इससे उन्होंने बता दिया है ही हैज डेमोन्स्ट्रेटेड, उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से he has demonstrated the limitless possibilities of opportunity, opportunism. Opportunism का एक बहुत ही खूबसूरत नमूना पेश किया गया है कि one man has become three times the deputy chief minister in the same assembly. It's a wonder, no, it's a wonderful thing as such. New ministers sworn in along with him on Sunday represent various, various social groups. और भी दूसरे मिनिस्टर्स है वो जो अलग-अलग सोशल ग्रुप्स को रिप्रेजेंट करते हैं। हसन मुशरिफ, मुशरिफ हैं, रामराजे निम्बालकर हैं, फिर हमारे छगन भुजबल हैं। The mother faction of NCP has initiated disqualification. फिर तो ये चलता जाएगा। जो मदर फैक्शन है शरद पवार जी के साथ जो जयंत पाटिल है जो उनके प्रदेशाध्यक्ष हैं, इन्होंने, आ, उन नौ लोगों को डिस्क्वालीफाई कर दिया है। And in, uh, return you know, आ, उन्होंने भी जयंत पाटिल को, आ, डिस्क्वालीफाई करके, आ, सुनील तटकरे को, आ, बना दिया है, आ, प्रदेशाध्यक्ष। Which in turn is seeking the disqualification of MLAs Jayant Patil and Jitendra Awhad from the assembly to, uh, loyalists of senior Pawar. The splintering of the NCP cast a shadow on opposition unity at the national level of which senior Pawar has been a proponent. और ये जो, अ, धोखाधड़ी हुई है, ये स्प्लिंटरिंग अवे हुआ है, इसकी वजह से नेशनल लेवल पर अपोजिशंस का जो एक, अ, एक जा, एक होना शुरू हुआ था, इस पर भी थोड़ा बहुत असर जरूर होगा। It also shows the endless schemes in the BJP's playbook to retain power and adds fresh tension in the existing alliance between the BJP and the Shinde faction of the Sena. You know, Shinde faction of the Sena जो है, इनका भी टेंशन बढ़ाए रखा है और बीजेपी ने पावर में हमेशा बने रहने के फार्मूले पर फिर एक बार काम किया है। लोटस ऑपरेशन बहुत बार वो कर चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से बात बनी है आज के एडिटोरियल में। दैट इज रियलिटी क्या है और परसेप्शन क्या है, इसको समझना बहुत मुश्किल है। आने वाले दिनों में ये बात ज़रूर, आ, क्लियर हो जाएगी। लेकिन इन सब बातों में हमें सबसे इम्पोर्टेंट बात ये याद रखनी है, इस एडिटोरियल के एनालिसिस में मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा कि डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को बचाने के लिए हमें फिर एक बार, आ, वोटर बनना पड़ेगा और नहीं बताना पड़ेगा कि हम किसे वोट कास्ट करेंगे। यू नो, इतना टेकन फॉर ग्रांटेड हम नहीं लेने दे, देंगे इन पॉलिटिशियंस को to all the voters of the country as such. इसके लिए हमें बहुत ही uh, जागृत रहना पड़ेगा, बहुत ही स्ट्रांग बनकर आगे बढ़ना पड़ेगा। So thank you very much, keep studying your examinations और एक खास कॉमन सेंस के तहत आपको इन सब बातों को देखना चाहिए। Thank you very much for watching.